हेलो एवरीवन, आज हम रविंद्रनाथ ठाकुर जी के द्वारा लिखी हुई कविता आत्मत्राण की व्याख्या करेंगे और इसमें हर मीनिंग का अर्थ भी समझेंगे। तो बने रहिए वीडियो में लास्ट तक और यह वीडियो देख करके आपको आपके हर एग्जाम में मदद मिलेगी। अभी शुरू करते हैं हमारा पाठ। सबसे पहले हम रविंद्रनाथ ठाकुर जी का परिचय देख लेते हैं बहुत ही संक्षिप्त में। स्क्रीन पर आप डिटेल में भी देख सकते हो। यहाँ आप देखो कि सबसे पहले तो हम उनका जन्म देख लेते हैं। 6 मई 1861 को हुआ था बंगाल के एक संपन्न परिवार में। और मुख्य बात क्या है कि उन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था और ये पुरस्कार पाने वाले वो प्रथम भारतीय थे। दूसरी बात, उनकी रचनाओं में लोक संस्कृति आपको देखने को मिल जाएगी, उसका स्वर आपको प्रमुख रूप से दिखेगा। साथ ही प्रकृति से गहरा लगाव भी उनकी एक विशेषता है। उन्हें अपनी कृति गीतांजलि के लिए पुरस्कार मिला था और उनकी अन्य कृतियाँ यहाँ पर देखो ये सब दी हुई हैं। आप अगर कृतियों के बारे में जानना चाहते हो तो यहाँ से देख करके सीख सकते हो। अभी हम पाठ पर आ जाते हैं। पाठ प्रवेश में देखो कि तैरना चाहने वाला वाले को पानी में कोई उतार सकता है, उसके आसपास भी बना रह सकता है, लेकिन जब तक वह स्वयं हाथ पांव चलाता है तभी तैराक बन पाता है। परीक्षा देने जाने वाला जाते समय बड़े से आशीर्वाद की कामना करता है, आशीर्वाद भी मिलता है, लेकिन परीक्षा तो उसे खुद को देनी है। इसी तरह से पहलवान कुश्ती लड़ते हैं तब उनका उत्साह तो दर्शक बढ़ाते हैं, इससे उनका मनोबल बढ़ता है, मगर कुश्ती उनको खुद को लड़नी पड़ती है। इस पाठ में भी कवि गुरु मानते हैं कि प्रभु में सब कुछ संभव कर देने की सामर्थ्य है, फिर भी वह यह नहीं चाहते हैं कि वही सब कुछ कर दें। तो कवि कामना करता है किसी भी आपद विपदा में, किसी भी मुश्किल के समय में, किसी भी द्वंद्व में सफल होने के लिए वह खुद संघर्ष करे, स्वयं संघर्ष करे, प्रभु को कुछ ना करना पड़े। फिर आखिर वह अपने प्रभु से चाहते क्या हैं। रविंद्रनाथ ठाकुर की कविता बांग्ला से Hindi में अनुवाद किसने किया? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने किया। द्विवेदी जी का Hindi साहित्य को योगदान काफ़ी है और अनुवाद कैसे मूल रचना की आत्मा को अक्षुण्ण बनाए रखने में सक्षम है। जो अनुवाद किया है वह उनकी मूल रचना को बनाए रखने के लिए सक्षम है। तो विपदाओं से मुझे बचाओ, क्या कह रहा है? विपदाओं से मुझे बताओ बचाओ, यह मेरी प्रार्थना नहीं।
नहीं कर रहा है प्रार्थना विपदा से बचाने की, मुश्किल से बचाने के लिए नहीं कह रहा है। केवल इतना हो, करुणामय यानी हे ईश्वर, केवल इतना हो कि कभी ना विपदा में मैं पाऊं भय, मुझे उससे डर ना लगे मुश्किल से, बस मेरे लिए इतना तुम करो। प्रभु से क्या प्रार्थना कर रहा है कि हे प्रभु, मेरे सामने विपदा तो आ सकती है, लेकिन उस विपदा से मैं घबराऊं नहीं, कुछ ऐसा मेरे लिए उपाय करो। दुख ताप से व्यथित चित्त को न दो सांत्वना नहीं सही, पर इतना होवे करुणामय, दुख को मैं कर सकूं सदा जय। दुख ताप को यानी दुख दर्द को मुझे उससे सांत्वना ना मिले भले ही, लेकिन मुझे ऐसा कर दो कि मैं उसको हमेशा जीत सकूं, उस दुख को, उस जीत से मैं आगे निकल जाऊं, वो मुझे कोई असर ना कर सके। कोई सहायक ना मिले, कोई सहायक ना मिले तो अपना बल पौरुष ना हिले, अपना बल पौरुष ना हिले यानी मेरा जो पराक्रम है, मेरी जो शक्ति है वो ना ख़त्म हो जाए। भले ही मेरे को सहायता करने वाला कोई ना मिले, लेकिन मेरी जो खुद की शक्ति है वो ना हिले। हानि उठानी पड़े जगत में लाभ अगर वंचना रही, मुझे चाहे किसी काम में नुकसान हो जाए, मेरे को लाभ ना मिले, तो भी मन में ना मानूं क्षय, मेरा मन का क्षय ना हो, मेरा मन की हार ना हो। मेरा त्राण करो अनुदिन तुम, यह मेरी प्रार्थना नहीं। तुम दिन रात मेरा मेरा उद्धार करो, ऐसी मैं प्रार्थना नहीं करता हूँ। बस इतना हो वे करुणामय, तैरने की हो शक्ति अनामय, कि मेरे में तैरने की शक्ति हो, जो भी मेरे साथ दुख दुविधाएं आ गई हैं उनसे मैं पार पा सकूं, उनके पार जा सकूं, मेरे साथ जो भी कष्ट हैं उनसे मैं बाहर आ सकूं, उनसे मैं पार पा सकूं, ऐसी मुझे शक्ति दो। भगवान से यह प्रार्थना करता है कि दुख तो आएंगे, विपदाएं भी आएंगी, लेकिन मुझे ऐसी शक्ति चाहिए जो मुझे उस दुख से बाहर आने के लिए सक्षम बना सके। फिर कहता है कि मेरा भार अगर लघु करके, यहाँ देखो कि मेरा भार अगर लघु करके ना दो सांत्वना नहीं सही, कि मेरा बोझ कम ना करो भले ही, ना मेरे को सांत्वना की ज़रूरत है, हिम्मत की ज़रूरत है, मुझे सांत्वना के बोल नहीं चाहिए हैं, केवल इतना रखना अनुनय, कि मेरे पर केवल इतनी दया करना, वहन कर सकूं इसको निर्भय, कि मैं अपना जो भार मुझे मिला है किसी मुश्किल का, विपदा का, उसे मैं सह सकूं, उसे ढो सकूं। वहन करना यानी ढोना।
नत सिर होकर सुख के दिन में, सुख के दिनों में मैं सिर झुका करके अपना, सुख के दिनों में मैं अपना सिर झुका करके तव मुख पहचानूं छिन छिन में, मैं तुम्हारा ध्यान करता रहूं, तुम्हारे मुख का ध्यान करता रहूं, ईश्वर के मुख का मैं ध्यान करता रहूं, छिन छिन में यानी हर क्षण हर समय। दुख रात्रि में करे वंचना मेरी जिस दिन निखिल मही, जिस दिन मैं पूरे संसार के दुख में अपनी परेशान हूँ, उस दिन ऐसा हो करुणामय तुम पर करूँ नहीं कुछ संशय। कि हे भगवान, जब मेरे साथ पूरे संसार के दुख आ जाएं, सारा संसार से मैं दुखी हो जाऊं, तो मेरे साथ कुछ ऐसा करना कि मैं तुम पर कोई संशय ना करूं, ईश्वर पर कोई शक नहीं करूं। तो ये अनुवाद किसका है? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने अनुवाद किया है। यहाँ देखो प्रश्नोत्तर आ जाते हैं कि कवि किससे क्या प्रार्थना कर रहा है, इसका जवाब आपको शुरू में ही मिल चुका है। यहाँ पे भी सभी सवालों के जवाब इस कविता में आपको मिले हैं। अंत में क्या कहता है कि मैं तुम्हें भूलूं नहीं, ये कहता है। आत्मत्राण शीर्षक की सार्थकता है कविता में। अपनी इच्छाओं की पूर्ति के लिए आप प्रार्थना के अतिरिक्त और क्या-क्या प्रयास करते हैं, तो ये भी इस कविता में आया है। सारी चीज़ें कविता से आप पढ़ करके प्रश्नों के उत्तर दे सकते हो। इसके अलावा मैं इसके लिए एक अलग से वीडियो बना दूंगी, आप वहाँ पर भी देख सकते हो। सारे वीडियोस आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, चैनल की प्लेलिस्ट में आपको मिलेंगी। यहाँ देखो, यहाँ इसका भाव स्पष्ट करना जो भी हमने किया। उसके बाद यहाँ देखिए, ये आपको योग्यता का विस्तार करना है। उसके बाद यहाँ आपका आ जाता है परियोजना कार्य, और ये है आपके शब्दार्थ। शब्दार्थ आपको देखना बहुत ज़रूरी है, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो इसका। यहाँ से यहाँ तक जितने भी कठिन शब्द है ना, अगर आपने ये कठिन शब्द पढ़ लिए तो आपको कविता का मीनिंग खुद से लिखना आ जाएगा, उसका, उसकी explanation करना आपको आसानी से आ जाएगा। वंचना देना क्या होता है? धोखा देना। जैसे निखिल यानी पूरा संसार कहता था ना कि पूरा संसार मुझे धोखा दे दे, मैं दुख से भरी मेरे सामने रात हो, दुख की रात्रि हो, तो ये इस तरह की explanation करना आपको खुद से आ जाएगा। अगर आपने थोड़ा कम भी पढ़ा है तो आप आसानी से उसको Hindi में लिख सकोगे। और Hindi के ये जो मीनिंग है ना, ये वाले मीनिंग, इनको आप थोड़ा याद करने की कोशिश कीजिए ताकि आपकी Hindi भाषा का सुधार हो सके और आपकी मात्रात्मक जो गलतियां हैं वो आपके लिखने में, लेखन में ना हो। ये थोड़ा सा हमें ध्यान रखना है। साथ ही लोकल भाषा का प्रयोग लिखने में ना करें तो ये आपके अच्छे मार्क्स के लिए सहायक होगा। हमेशा आपके मार्क्स अच्छे आएंगे एग्जाम्स में, क्योंकि Hindi में मात्रात्मक गलतियां होती हैं, उसके कारण आपके मार्क्स कट जाते हैं। तो यहाँ पर देखो ये पोर्शन बहुत ज़रूरी है इस पाठ के लिए। साथ ही हमने शुरू में जो परिचय देखा वो भी काफ़ी आवश्यक है, तो उसे रीडिंग लगा लीजिए एक बार आप। और आप अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। Thank you for watching.